नमस्कार, मैं हूं सोनू और आप देख रहे हैं Media Darshan. बिहार से एक बहुत बड़ी खबर सामने निकल कर आ रही है। खबर बिहार बोर्ड इंटरमीडिएट परीक्षा से है, जहां बिहार बोर्ड इंटरमीडिएट परीक्षा का पहले दिन ही एग्जाम से पहले पेपर लीक होने का खबर सामने आ रहा है। मैं आपको बता दूं कि बिहार से बहुत बड़ी खबर सामने निकल कर आ रही है, जहां इंटरमीडिएट का पहला दिन का ही मैथमेटिक्स का पेपर लीक होने का खबर सामने आ रहे हैं। इस पर कई सवाल भी खड़े हो रहे हैं। मैं आपको बता दूं कि बिहार में क्या हो रहा है, शिक्षा व्यवस्था पर कई सवाल खड़े हो रहे हैं। यह क्या हो रहा है बिहार में? क्या बिना प्रश्न पत्र के लीक हुए कोई भी परीक्षा बिहार में संपादित कराना नामुमकिन हो चुका है? सारे दावे शिक्षा व्यवस्था का फेल होते हुए दिख रहा है और बिहार के शिक्षा व्यवस्था पर सवाल खड़े हो रहे हैं। यह पानी है कि पेपर है, हर बार लीक हो जाता है। बिहार के शिक्षा विभाग संकेत दे रहा है कि बिहार में शिक्षा व्यवस्था अब काफी लचर हो गई है। आपको बता दें कि बिहार बोर्ड के बारहवीं क्लास के पेपर लीक होने की जानकारी आ रही है और बोर्ड परीक्षाओं की शुरुआत आज से ही हुई है और बच्चों अपने एग्जाम देने के लिए सेंटर पर पहुंच चुके हैं, मगर बिहार बोर्ड के एग्जाम शुरू होने से पहले पेपर लीक होने की खबर आ रही है और पेपर लीक होने से छात्रों का चिंता भी बढ़ चुका है। और एग्जाम होने से पहले छात्रों के पास व्हाट्सएप के जरिए पेपर पहुंच चुकी है। आपको बता दूं कि एग्जाम से आधे घंटे पहले जमुई और नालंदा में पेपर लीक होने से पूरे बिहार के छात्रों में चिंताएं बढ़ गई है। आपको बता दें कि बिहार सरकार पर और शिक्षा व्यवस्था पर कई सवाल खड़े हो रहे हैं। लगातार इस तरह का पेपर लीक होने का खबर बिहार के लिए अच्छी संकेत नहीं है। कभी बीपीएससी का पेपर लीक हो जाता है तो कभी बिहार बोर्ड का पेपर लीक हो जाता है। फिलहाल अभी इसकी आधिकारिक पुष्टि नहीं हो पाई है, लेकिन लगातार व्हाट्सएप ग्रुप के जरिए मैथमेटिक्स का पेपर छात्रों तक पहुंच रहा है। अगर इसकी आधिकारिक पुष्टि हो जाए तो शिक्षा व्यवस्था पर कई सवाल खड़े होंगे और बिहार सरकार को जवाब देना होगा। मगर यह जो धुआं उठा है तो आग थोड़ी मोड़ी जरूर लगी होगी। नालंदा के जिला शिक्षा पदाधिकारी ने कहा कि इस तरह का कोई सूचना मेरे पास नहीं है। अगर इस तरह का क्वेश्चन पेपर लीक करने का मामला सामने आता है, अगर इस तरह का वायरल लोग कर रहे हैं तो उनकी पहचान कर उन पर कार्रवाई करने का विभाग आदेश भी करेगा। फिलहाल देखना अब यह होगा कि क्या हकीकत है कि जैसे ही आधिकारिक पुष्टि आती है तो मैं बताने का प्रयास करूंगा। बने रहिए Media Darshan के साथ। मैं सोनू कुमार, धन्यवाद।